बच्चों को कर्सिव राइटिंग सिखाना क्यों जरूरी होता है आज हम इसके बारे में बात करेंगे बच्चों को कर्सिव राइटिंग सिखाने पे इतना जोर क्यों डाला जाता है बहुत सारे स्कुलों में यू के जीम से और बहुत सारे स्कुलों में वन से कर्सिव राइ इसलिए बच्चों को सिखाया जाता है, इससे लिखने की स्पीड बढ़ती है, शिरू में जब बच्चे लिखना शिरू करते हैं, तो इस तरह से लिखते हैं, एक एक लेटर इस तरह से करके लिखते हैं, लेकिन वही जब उपर क्लास में जाते हैं, तो उनको लॉंग अंसर लिखने होते हैं, अगर इस तरह से लिखेंगे तो उनको बहुत time consume होगा, इसलिए cursive writing बच्चों को सिखाना इसलिए जरूरी होता है कि वो fast write कर सके, अब इसी को लिखना होगा तो वो इस तरह से लिखेंगे, यह cursive जब लिखते हैं तो बहुत है fast writing होती है, इसलिए बच्चों को cursive सिखाना बहुत जरूरी होता है, cursive सिखाने का कुछ ऐसा रूल नहीं होता है कि जैसे math, addition, subtraction की उसका method कैसे क्या, इस तरह से कुछ cursive writing में नहीं होता है, कुछ curve सिखाये जाते हैं कि इस तरह का curve बनाना है, basic क्या है, इसमें इस तरह की books market में available है, बहुत अलग तरह की और बहुत अच्छी अच्छी books available है, market में, आप कहीं से भी इस तरह की books लेके आएं, और बच्चों को practice करने कर दें, कुछ dots बने होंगे, कुछ plans होंगे इस तरह से, आप एक से दो महीने में अगर बच्चा daily एक page करता है, एशे शुरू करें capital letter से, और उनको daily करने को दें, इस तरह से, आप एक महीने के अंदर देखेंगे कि cursive writing बहुत वो लिखना सीख गया है, दीरे दीरे फिर वो freehand भी लिखना सीख जाएगा बच्चा, इस तरह बहुत अच्छी books market में available है, इसके बाद फिर word के साथ इस तरह की आती है book, जो two letters, three letters word, जो joint करके लिखे हो बाद में क्या होता है कि जैसे हम लोग बड़े हो के cursive writing लिखते हैं, तो proper cursive इतना, लेकिन वो writing fast अपने आप ही हो जाती है, cursive writing का मतलब है कि writing को fast करना, वो लिखने का तरीका आता है, ऐसा नहीं है कि बाद में सभी लोग proper cursive writing लिखते हैं, आप देखना, खुद भी इस त इस तरह से proper cursive writing नहीं लिख पाते हैं, लेकिन वो writing अपने आप ही fast हो जाती है, तो इस तरह से बच्चों, लेकिन हाई स्कूल में proper cursive writing सिखाया जाता है, ताकि आगे चलके उनको practice हो जाए उस तरह से, और वो कुछ भी लिखेंगे तो वो cursive writing अपने आप ही लिख लेंगे, तो इस तरह से बच्चों को cursive writing सिखाना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि हरे एक लेटर के साथ पेन अगर उठाएंगे तो बहुत time consume होता है, और बाद में signatures वगेरा तो बहुत सारे cursive writing में ही लिखे जाते हैं, क्योंकि हरे व्यक्ति का अलग signature होता है, अगर एक जैसे signature, अ पूरी life में हर एक जगह आपको cursive writing यूज करने की जरूरत होगी, I hope आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी तो please like, share and subscribe, thanks for watching.